तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अपने पड़ोसी देशों का एक बड़ा महत्व होता है और भारत के पड़ोसी देशों में से, भारत चूँकि दक्षिण एशिया में अवस्थित है तो पड़ोसी देशों में से हमारे आठ पड़ोसी देश हैं जिनको हमने दक्षेस संगठन के साथ जोड़ करके रखा है। SAARC एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसमें भारत के पड़ोसी देश जुड़े हुए हैं, ये आठ पड़ोसी जुड़े हुए हैं। लेकिन अभी ये काफ़ी हद तक असफल हो गया क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा लगातार इस पे भारत और विभिन्न ऐसे मुद्दों को उठाया जाता है जो SAARC की प्राथमिकता नहीं है। भारत के खिलाफ जो है लगातार कार्य किए जाने का प्रयास किया जाता है। इस मंच का जो है जो उद्देश्य उस उद्देश्य के लिए नहीं जुड़ा जाता। तो वर्तमान में BIMSTEC, अभी हाल फिलहाल में जो है आपने देखा BIMSTEC के शिखर सम्मेलन भी हुआ था, प्रधानमंत्री जी ने उसको संबोधित किया था। तो BIMSTEC एक बड़ा महत्वपूर्ण संगठन बनके भारत के लिए उभरा है। BIMSTEC का फुल फॉर्म जो आपका है, फुल फॉर्म पहले आप लोग सब लोग याद कर लीजिए और सदस्य देश जो BIMSTEC के हैं, मैं सारे के सारे सदस्य सदस्य देश भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे बात कर रहा है कि Bay of Bengal, BIMSTEC, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, ये आपको याद होना चाहिए। बंगाल की खाड़ी से जुड़े हुए जितने भी देश हैं उन देशों के लिए क्या है, कई सेक्टर, मल्टी सेक्टर तकनीकी और आर्थिक एक सहयोग संगठन के तौर पे ये संस्था काम कर रही है। अब देखिए एक बार एक बार सदस्य देश देखते हैं। ये आपकी बे ऑफ बंगाल है। बंगाल की खाड़ी विश्व की बड़ी खाड़ियों में से एक है, है ना, सबसे बड़ी खाड़ियों में से एक है ये। और यहाँ पे देखिए ये देश आपके लगे हुए हैं सारे। पहला आपका ये है थाईलैंड, ठीक है, दूसरा आपका म्यांमार, तीसरा आपका बांग्लादेश, चौथा आपका भारत है, बड़ी सीमा रेखा भारत करता है, और श्रीलंका है। तो ये टोटल कितने हैं आपके, पांच ये हैं, लेकिन दो आपके भूटान और नेपाल चूंकि भारत के पड़ोसी हैं। तो इसमें यदि हम इसको देखें तो लगभग पांच देश जो आपके हैं इसमें, ये आपके SAARC के सदस्य देश हैं। पांच देश SAARC के सदस्य देश हैं और दो देश आपके आसियान के सदस्य देश हैं। तो आसियान और दक्षिण एशिया, दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया दोनों को जोड़ने के सेतु के रूप में भी ये काम करता है, ठीक है। इस संगठन की शुरुआत उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी, 1997 में हुई थी BIMSTEC की शुरुआत, ठीक है। और BIMSTEC की शुरुआत मुख्य तौर पे इसलिए हुई थी कि जितने भी देश जो बंगाल की खाड़ी से जुड़े हुए हैं इनको अंतर्राष्ट्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग प्रदान करना, ताकि विभिन्न क्षेत्रों से जुड़ करके हम क्या करें, एक साथ जो है प्रगति की दिशा में काम कर सके, ठीक है। तो लगभग जो है दुनिया की एक, एक बटे पांचवी आबादी यहाँ पे निवास करती है, लगभग 22% लोग जो है BIMSTEC कंट्रियों में रहते हैं, ठीक है।
और भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है वर्तमान में, जब से सार्क जो है असफल हुआ है और पाकिस्तान के द्वारा सार्क को जिस तरीके से निष्प्रभावी बनाने का लगातार प्रयास किया गया है, उसमें BIMSTEC हमारे लिए एक महत्वपूर्ण संगठन के तौर पे बनकर के उभरा है। तो अभी हम ये BIMSTEC के सदस्य हैं सारे, ठीक है, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Myanmar, Thailand और श्रीलंका। टोटल कितने हैं? सात। जिसमें से शुरुआत जो हुई थी, शुरुआत में इसमें कौन-कौन थे? शुरुआत में भारत था, जब वो 1997 में ये बने हैं, भारत था, बांग्लादेश था, थाईलैंड था और श्रीलंका। इन चार देशों ने मिलकर प्रारंभ किया था। बाद में भूटान, नेपाल और म्यांमार बाद में जो है इनको सदस्यता प्रदान की गई थी। तो अब देखिए, इसको एक बार हमें क्रम से समझना है कि भारत के लिए BIMSTEC क्यों महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आसियान देशों के लिए एक सेतु के रूप में काम करता है, है ना। लगभग दस देश हैं आसियान संगठन में, दस देश हैं। ये जो आपका ये आसियान कंट्री हैं, इंडोनेशिया, फिलीपाइंस, ये जितनी भी आपकी प्रशांत महासागर में द्वीप हैं, तो एक तो सेतु के तौर पे काम करता है और आसियान देशों के साथ संबंध बनाने के लिए BIMSTEC एक अच्छा जरिए के तौर पे माना जा सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से म्यांमार और थाईलैंड के माध्यम से ही हम BIMSTEC से जुड़ पाते हैं। क्लियर है? अब देखिए, अभी आपने देखा था जब प्रधानमंत्री जी ने शपथ ग्रहण समारोह लिया किया था, अभी दूसरा जो कार्यकाल था उसमें उन्होंने BIMSTEC के आसियान देशों के सभी सदस्य देशों को बुलाया था। जब पहला 2014 में आ, आ, हुआ था आ, संगठन, प्रधानमंत्री जी का शपथ ग्रहण हुआ था, तो उसमें उन्होंने सार्क देशों के सभी सदस्यों को बुलाया था। लेकिन इसके बाद 2016 में उरी अटैक हुआ, फिर सर्जिकल स्ट्राइक हुई और इस्लामाबाद में सार्क सम्मेलन जो है वहाँ प्रायोजित था भारत के द्वारा, उसका बहिष्कार किया गया, क्योंकि एक तरफ भारत विरोधी गतिविधि, स्टेट स्पॉन्सर्ड आतंकवाद और दूसरी तरफ जो है सार्क में बैठ करके पाकिस्तान के साथ बात करना भारतीय विदेश नीति और भारतीय सुरक्षा के लिए एक बड़ी चुनौती के रूप में था, इसलिए हमने जो है उसको क्या किया, उसका विरोध किया, ठीक है। तो सबसे पहले पाकिस्तान का जो रवैया था वो सार्क को ख़त्म करने के लिए लगातार महत्वपूर्ण बना रहा और उसके द्वारा ही सार्क को निष्प्रभावी बनाया गया। तो भारत ने BIMSTEC को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चालू की, ठीक है। अब यहाँ पर हमें एक बार जो है चीज़ों को क्रम से समझना होगा कि सार्क का महत्व क्या है। देखिए सार्क, ओ माफ करिएगा, सार्क का तो महत्व था ही, क्योंकि आर्थिक तौर पे कोई भी देश हो, हमें सिर्फ एक बात को समझना है, कुछ महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संबंध में जो है आ, सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं आपके कुछ संबंध। जैसे कि यहाँ पे एक पारिस्थितिकी तंत्र है, हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र है पूरा का पूरा, नेपाल और भूटान दोनों हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र से जुड़े हुए हैं और साथ में बंगाल की खाड़ी का पारिस्थितिकी तंत्र। इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने अपने एक भाषण में बोला भी था कि BIMSTEC सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि बंगाल की खाड़ी के पारिस्थितिकी तंत्र को जोड़ता है, बल्कि ये नेपाल और भूटान के माध्यम से हिमालयी और बंगाल की खाड़ी के पारिस्थितिकी तंत्र को दोनों को साथ में जोड़ता है और साथ में जुड़ करके ये देश एक साथ व्यापार, ऊर्जा, पर्यटन, मत्स्य पालन, परिवहन, प्रौद्योगिकी, है ना, और आर्थिक क्षेत्र के अन्य महत्वपूर्ण आधार हैं जिसके अंतर्गत हम कृषि, एग्रीकल्चर सेक्टर, क्योंकि सारे के सारे एग्रेरियन कंट्रीज हैं, यहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर सबसे ज़्यादा है। गरीबी उन्मूलन की दिशा में काम करना, आतंकवाद से भी पीड़ित हैं ये देश तो आतंकवादी समस्याओं को करना, संस्कृति में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो कल्चर को बढ़ावा देना एक दूसरे के, जन जन संपर्क को बढ़ाना जिसको बोलते हैं पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, है ना, पर्यटन को बढ़ावा के साथ साथ जन संपर्क को बढ़ावा देना, सार्वजनिक स्वास्थ्य की समस्याओं के साथ जो है उनका निदान करना, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन से जुड़ी हुई जो विभिन्न समस्याएं हैं उनके समाधान के लिए जो है लगातार इसमें काम करना। तो BIMSTEC का महत्व क्या है? पाकिस्तान की नकारात्मक भूमिका के कारण से सार्क के साथ जो स्थिति हमारी हुई है उस स्थिति की जगह पे हम अल्टरनेटिव के तौर पे आसियान कंट्री और BIMSTEC दोनों को जोड़ने की बात करते हैं। और इसमें हमारा सबसे बड़ा जो रोल है वो BIMSTEC का है, जो आसियान को भारत के साथ जोड़ता है। अब देखिए यहाँ पे बात आती है नेबरहुड नेबरहुड फर्स्ट नीति की बात करते हैं हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय संबंध में सबसे पहली बात होती है कि आपका पड़ोस पहले है, आपका आपको अपने पड़ोस को सबसे पहले रखना है। जैसे कि आपने देखा होगा 2014 में जब प्रधानमंत्री जी ने शपथ ली, उसके बाद वो सबसे पहले भूटान की यात्रा करने गए। विश्व के कई देशों ने आमंत्रण किया, लेकिन सबसे पहले भूटान की यात्रा करने गए, क्योंकि भूटान हमारा सबसे अच्छा मित्र के तौर पे है। तो जितने भी पड़ोसी हैं इनको हमेशा, क्योंकि पड़ोस बदला नहीं जाता है, पड़ोस भौगोलिक तौर पे आपको मिलता है, तो नाइबरहुड फर्स्ट की जो नीति है, इस नीति के तहत सीमा क्षेत्रों का विकास करना, क्षेत्र की बेहतर कनेक्टिविटी करना और सांस्कृतिक विकास तथा लोगों के साथ आपसी संपर्क को प्रोत्साहित करने में ध्यान केंद्रित करना, इस दिशा में जो है BIMSTEC के तहत काम किया जा सकता है। और भारत सरकार के द्वारा लुक ईस्ट पॉलिसी जो थी आपकी, उसको बाद में एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तौर पे देखा गया। तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी को बनाना, समंजस्य करना, उसको जोड़ना, एक्ट ईस्ट पॉलिसी में देखिए क्या है, ये जो पूरा का पूरा एशिया का ये क्षेत्र है, एशिया और एशिया में जो प्रशांत महासागर क्षेत्र में जुड़े हुए जितने भी द्वीप हैं, इनके बीच में एक सहयोग बढ़ाना, एक्ट ईस्ट मतलब ईस्ट से जुड़े हुए, भारत के ईस्ट में जितने भी हैं, है ना, भारत का ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, तो ईस्ट के जुड़े हुए जितने भी देश हैं, खासकर आसियान देश जो कि प्रशांत क्षेत्र में मौजूद हैं, इन देशों के साथ सहभागिता देकर के बढ़ावा करना। और सहभागिता देकर के बढ़ावा करने से हम कई मुद्दों में, एक तो द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ाना, द्विपक्षीय संबंधों के साथ साथ अपने आर्थिक सहयोग, सांस्कृतिक सहयोग, सामरिक सहयोग को विकसित करना, और साथ में भारत में जो उत्तर पूर्वी राज्यों की समस्या है, उत्तर पूर्वी राज्यों में एक विभिन्न प्रकार का यहाँ पे विप्लववादी गतिविधियाँ चल रही हैं, इनके, इनको जो है इन राज्यों के साथ, इन देशों के साथ अच्छे संबंध यदि हम बना लें तो इन संबंधों को बनाने के बाद जो है उत्तर पूर्वी राज्य और पड़ोसी राज्यों के साथ एक मधुर संबंध बन सकते हैं और भारत की आंतरिक सुरक्षा की समाप्ति में भी एक बड़ा प्रयास किया जा सकता है। साथ में भारत चूंकि अब एक अपने आप को एक्सपोर्ट इकोनॉमी के तौर पे देखता है, हम अपने निर्यात को लगातार बढ़ावा देने की प्रयास करते हैं, तो निर्यात को बढ़ावा देने में हमारे पड़ोस में ही एक बड़ा बाजार उपस्थित है, तो बड़े बाजार को हम टारगेट कर सकते हैं और बड़ा बाजार जो है एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत हमको मिल सकता है। तो भारत के जो पारंपरिक व्यापार से जुड़े हुए जितने भी भागीदार हैं, दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के अलावा प्रशांत महासागर क्षेत्र में चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, न्यूजीलैंड हो, इन सभी के साथ व्यापार संबंधों को वरीयता देना, चाहे वो जापान हो, तो इन सभी के साथ एक्ट ईस्ट पॉलिसी के साथ हमें जुड़ना। तो यहाँ पे आप देखेंगे एक मॉरिशस आपका जो देश है, यहाँ पे सिंगापुर है, है ना, ये कमचटका प्रायद्वीप है, अब ये दिख नहीं रहा इसमें मानचित्र में, ठीक है, ये कुछ आगे आके कुछ इस तरीके से है। यहीं पर है आपका लास्ट में सिंगापुर, यहाँ पे एक जलसंधि है जिसका नाम है मलक्का जलसंधि, है ना। तो मलक्का जलसंधि के साथ जो है जुड़ करके हम जो है हिंद महासागर और प्रशांत महासागर का जो जुड़ाव है इसमें रह करके हम अपनी उपस्थिति को मजबूत बनाना चाहते हैं, क्योंकि चीन के द्वारा लगातार इसमें प्रयास किया जा रहा है और जो कि BIMSTEC से जुड़े हुए देशों के साथ जुड़ करके ही संभव है। ये सारे BIMSTEC के सदस्य हैं, ठीक है। तो BIMSTEC के कई जो है इसमें उसके बेनिफिट्स हैं। पहला बेनिफिट्स BIMSTEC का है कि भारत की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उस पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। साथ में BIMSTEC से जुड़े हुए जितने भी सदस्य हैं उनके साथ हम क्या करेंगे, बहुस्तरीय संबंध बना पाएंगे और पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास को हम गति दे पाएंगे। यदि इन देशों के साथ हमारे अच्छे संबंध नहीं होते, जैसे अब पाकिस्तान के साथ अच्छे संबंध नहीं है, तो उस कारण से क्या हो रहा है, ये क्षेत्र पूरा अराजकता, आतंकवाद, विभिन्न गतिविधियों से जो है लगातार ग्रसित रहता है। वैसे ही यदि हम अपने नॉर्थ ईस्ट को शांत करना चाहते हैं तो हमें अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध अच्छे करने पड़ेंगे। तो ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। साथ ही BIMSTEC के अंतर्गत बहुत सारे हमने पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट के लिए कई सारे मॉडल हमने डेवलप किए हैं। एक कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है जो कि परिवहन परियोजना है, जिसके तहत भारत, म्यांमार और थाईलैंड इन तीनों को साथ में जोड़ा जोड़ा जाएगा। तो BIMSTEC के तहत भारत जो है क्या कर रहा है, राजमार्ग परियोजना की को डेवलप करने की बात की जा रही है। तो राजमार्ग परियोजना से तो आपका व्यापार भी बढ़ेगा, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट भी बढ़ेगा और ट्रांसपोर्टेशन बढ़ जाने से इस क्षेत्र में भारत का निर्यात जो है निर्यात संवर्धन में काम करेगा, ठीक है। तो BIMSTEC जो है कहीं ना कहीं पे वर्तमान परिदृश्य में सार्क के अप्रासंगिक होने पर या सार्क में विभिन्न प्रकार की चुनौतियाँ उपस्थित होने पे, क्योंकि इसका सदस्य पाकिस्तान नहीं है, तो भारत को अपने पड़ोस के साथ जोड़ करके भारत को अपने आर्थिक विकास, सांस्कृतिक सहयोग आदि सभी को लेकर के, अपनी सॉफ्ट डिप्लोमेसी को लेकर के BIMSTEC के माध्यम से हम काम कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखो कई सारी तरीके की समस्याएँ भी हैं। अभी तक तो देखो मुक्त व्यापार समझौता जो है इसको लेकर के अभी सहमति नहीं बन पाई है। कुछ देशों के साथ हमारा मुक्त व्यापार समझौता है, बाकी अभी अन्य देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौते की दिशा में BIMSTEC में काम चल रहा है। एक समस्या जो यहाँ पे लगातार बनी रहती है, थाईलैंड हो चाहे म्यांमार हो, यहाँ का जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो कहीं ना कहीं पे सैन्य शासन से ग्रसित रहता है, जुंटा शासन यहाँ पे लगता रहता है, सैन्य तख्ता पलट होता रहता है। तो भारत और साथ ही यहाँ पे इंटरनल सिक्योरिटी इन देशों में प्रॉब्लम है, शरणार्थियों की समस्या है, म्यांमार में रोहिंग्या मुस्लिम की समस्या है, श्रीलंका में जो है जाफना में तलिम, तमिल समस्या है। तो इन जितने भी संगठन देश हैं, इन सभी संगठन देशों के बीच में जो शरणार्थियों की समस्या है, राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक असंतुलन जो पैदा कर रही है, इस दिशा में भी हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और संगठन की बैठकें और जो शिखर सम्मेलन है ये नियमित रूप से अभी आयोजित नहीं हो रहे हैं, इनको नियमित रूप से आयोजित करने की ज़रूरी है। और साथ ही BIMSTEC के प्रति सदस्य देशों की रुचि बढ़ाने की भी ज़रूरत है। और इसमें हमें ये ध्यान में रखना है, चूँकि भारत एक बड़ा स्टेक होल्डर है, तो इन देशों को, भारत को बिग ब्रदर हुड की जो नीति है भारत की, उसके तहत भारत को इनको लेकर के चलना पड़ेगा ताकि इन्हें किसी तरीके से कोई भी दिक्कत ना रहे। ठीक है, तो ये हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। आपको पता होगा प्रधानमंत्री जी का जब शपथ ग्रहण समारोह था तो उसमें जो है आसियान के भी देश नेता आए थे, BIMSTEC से जुड़े हुए भी वो नेता थे, है ना, आसियान आए थे, BIMSTEC से भी जुड़े हुए नेता आए थे, और उसी में किर्गिज नेताओं को भी बुलाया गया था, किर्गिज गणराज्य के नेताओं को भी बुलाया गया था। और जो किर्गिज गणराज्य के नेता हैं, एक तरीके से संघाई सहयोग संगठन के बारे में आप सब जानते होंगे। संघाई सहयोग संगठन यूरेशिया को जोड़ता है, यूरेशिया समझते हैं, यूरोप और एशिया, इन दोनों को साथ में जोड़ने का प्रयास करता है। ठीक है, जिसमें चीन है, किर्गिस्तान है, कजाकिस्तान है, रूस है, तजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, इन सभी नेताओं के द्वारा 2001 में संघाई में संघाई सहयोग संगठन बनाया गया था। तो यूरेशियन यूरेशिया को एक कॉन्टिनेंट के रूप में जोड़ने का और इनके बीच में आपसी संस्कृति का बढ़ावा देने के लिए संघाई सहयोग संगठन की जो स्थापना की गई थी, उस संघाई सहयोग संगठन की स्थापना के साथ जो है, चूंकि पाकिस्तान और भारत दोनों ही संघाई सहयोग संगठन के सदस्य हैं, तो ऐसे में पाकिस्तान के ऊपर दबाव बनाना में शंघाई सहयोग संगठन का एक बड़ा जो है, एक जो है उसका भी एक बड़ा रोल है। ठीक है, तो 2017 में भारत और पाकिस्तान को दोनों को वहां पे सदस्यता दी गई थी। दक्षेस में हम इस मुद्दे को उठाना नहीं चाहते, तो दक्षेस का अल्टरनेटिव हमारे पास BIMSTEC है और पाकिस्तान को लेकर यदि हमें किसी तरीके से उसके ऊपर दबाव प्रेशर कुछ बनाना है तो हम शंघाई सहयोग संगठन के तहत भी काम करेंगे। ठीक है, भारत चाहता है कि सार्क फिर से जो है अपनी स्थिति में वापस आए और South Asian Association for Regional Cooperation यानी दक्षेस या सार्क फिर से जो है अपने उस अवस्था में आकर के फिर से जो है यहाँ पर पाकिस्तान के द्वारा डेवलपमेंट, इकोनॉमिक और कल्चरल सहयोग को लेकर के काम किया जाए। लेकिन पाकिस्तान जब तक जो है स्टेट स्पॉन्सर्ड आतंकवाद करता रहेगा, भारत को अस्थिर बनाने का प्रयास करेगा, निश्चित तौर पे हम सार्क की जगह BIMSTEC को ही प्रायोरिटी देंगे और अपने देश के आर्थिक उत्थान की दिशा में आगे बढ़ते रहेंगे। तो यहाँ पे देखो BIMSTEC का जो मूल उद्देश्य है वो सार्क का अल्टरनेटिव के तौर पे है और साथ में आसियान के साथ जोड़ करके भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी को जो है प्रभावी तौर पे लागू करने की दिशा में किया जाने वाला प्रयास। ठीक है, तो इस रूप में जो है आप इसमें भारत के महत्व को लिख सकते हैं। BIMSTEC के बारे में बाकी आप बता दीजिए कि BIMSTEC क्या है। उन्नीस सौ संतानवे में बनाए गए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो बंगाल की खाड़ी से जुड़े हुए जितने भी देश हैं, सदस्य देशों के बीच में multi sectoral economic technical cooperation को लेकर के काम कर रहा है। ठीक है, तो इस रूप में इसको हम देख सकते हैं। ठीक, सिंपल था। आप BIMSTEC के बारे में बताइए, महत्व के बारे में बताइए, नेबरहुड फर्स्ट की बात जरूर करिए इसमें कि नेबरहुड फर्स्ट यानी पड़ोस पहले है हमारे लिए, इसको हम लोग हमेशा प्राथमिकता देंगे। ठीक है, सार्क के अल्टरनेटिव के तौर पे कैसे, इसको बताइए। एक्ट ईस्ट पॉलिसी के बारे में बताइए कि एक्ट ईस्ट पॉलिसी का इससे जुड़ाव कैसे है। बस ये सारी चीज़ें आप इसको जोड़ करके देख सकते हैं। ठीक, चलिए आज के लिए इतना ही।